कि तुल्शी दास के दूसरे भाग भी हम तुल्शी दास के अन्य रतनाओं को बढ़ रहें हैं। रामदलाणहेचू और यह रामदलाणहेचू एक ऐसी रतना है। जो लोग गीतों को संग्रह एक प्रकार से माना जाता है। तो ये ऐसा भी कहा जाता है कि मैंने आपको पहले एक बात बताई थे कि तुल्षी ने बहु प्रतिभा संपन ये कवी है और इन्हों ने ब्रज भासा में लिखा और अवधी में लिखा तो राम चंद्रे शुक्र ये कहते हैं कि जिस अवधी पर पद्मावत में जैस्ची का अधिकार दिखाई देता है यान ग्रामिन अवधी पर वैसा ही अधिकार इनका तुल्षी दास का भी है हम यह कह सकते हैं कि ठेट ग्रामिन अवधी का प्रयोग पद्मावत ने किया है जैस्ची ने पद्मावत में किया है वैसा ही प्रयोग राम मानस में संस्क्रट निष्ट अव़िका प्रयोग किया राम लळा नहतु जान की मंगल और पारवति मंगल में गरामिन जबात नहीद देखने को मिलती बिन भाषाओं में लिखा और भाषाओं के बिन भिन रूपों में लिखा बाषा दोनों प्रकार के ग्रामिण भी है और तत्सम परदान भी है तो इसलिए तुल्शिजास वो महा कवीश रोमनिया बगतिकाल के बहुत बड़े कवी हो जाते हैं लोग गीतों की रतना इसमें मिलती हैं इसमें सौहर संद में लिखा की रचना है फ़र असल में लोग गीत भी होते हैं स्थर किस्ता में गायाज जाते मुझे ध्यान नहीं किसी विद्यारती को जानकार हो तो वह टिपनी कर सकता है पारवती मंगल और जानकी मंगल दोनों अवधी भासा में लिखा गया पारवती मंगल में शीव पारवती का विवा है और इसमें जानकी मंगल में राम और शीता का व्योग वर्णन है दोहावली इसे तुल्षी सत सही भी कहा जाता है लेकिन इसमें साथ से दोहें नहीं है इसकी भासा वो ब्रज भासा है इसमें नीती वेराग्ये और आदी की ज् है तो पुल रचना और असरी में मुझे तुल्षी की जो रचना है उसमें कवितावली इस्रबादी क्प्रसंद है ब्रज भासा में यह साथ कांड़ों में लिखे गई हैं और कवितावली की एक बात में हमेशा कहता हूं कि तुलशी के राम को जानना है तो आप राम चरितमानस पड़े हैं और तुलशी को जानना है तो विन्य पत्रिका पड़े हैं जबकि तुलशी के समय को जानना है तो कवितावली पड़े क्योंकि कवितावली के उत्तर काण में तुल्शी दास ने अपने समय की तातकाली परिस्तितियों का जैसा चित्रन किया है वैसा भक्तिकाल में किसी भी कवी को नहीं मिलता है यहालंकि कबीर आद्यी ने विल्कुल एकडम जनता के असे समन्य जनता के निकट होकर बातें कहीं है और सकूंधे का अANDुशा मिलता है कवीत और सब्सक्राइब का बना ल 시क्तिकाल में लिखा गया है और सभ्यच्राख कम्यूग इसमें कहीं कहीं किया गया है कुछ विद्वान कवितावली को तुल्सी के अंतिमरतना ना मानते यह कुछ विद्वान कहने का मेरा मतलब है कि यह शोर नहीं प्रमानिक नहीं है तथे लेकिन कोई ऐसा प्रस्न आज है और जहां कवितावली पइसे कहीं कहीं अवी मिلती जब कि रामाजिया प्रस्थना ओली में दूनें भासाओं में पर यो अपने मित्र गंगा- राम के कहने पर लिखी थी और इसमें साथ सरग हैं और प्रतेख सरग में सातलों सबραब कर चेर्विक डोह सकते हैं रा कि बरबे रामायन भींकी रचना है अब आर्भासा में अपने इसाब से में रिठिकाल की जो प्रवर्वर्ति यह कहीं ने कहीं वह भी दिकाई इसमें देती है द इंगमान बहुतों को cauliflower को ये उतनी तुछ नहीं है लेकिन इसमें एछकोलिकी मिघना वहाँ हिक बहुत से लोग अलग राचना नहीं माणती है बारह राचनाओं का जो नाम मैंने बताये था आपको रमके कि दास के बारे में दो चार बाती और अपने करेंगे उसके बाद में इसको समाफ्त करेंगे जानकी मंगल पारवती मंगल राम लाला नहचू बरवे रामाण विराग्य संदीपनी यह वो रतनाई हैं जिनका संकलन लाला भगवान दिन किया और पंच रतन नाम से किया यह आप ध्यान रखें तो ऐसा प्रस्ण आसकता है कि कौन सी रतना लाला भगवान दिन के पंच रतन में शामिल नहीं है तुल्सिका संपुर्ण का विराठ चेस्टा है विरुध असल में भासाओं का आप देख सकते हैं कव्या रूपों का आप देख सकते हैं ग्रस्त का देख सकते हैं निर्गुण सगुण का देख सकते हैं यह बड़ा प्रस्ण बनता है लिखित में इसकी मां जादा चर्चा सब निर्गुण संतों के द्वारा एक प्रकार से खंडन मंदन की भासा हैं अपनाई जा रही थी सूर्दास आदी है वो जीवन के उद्लास और उत्सव को लेकर चल रहे थे उसमें जो चिन भिन होती भारतिया संस्कृती है चिन भिन होता भारतिया गोरव है उसको वापस ल प्रियादावादी दृष्टी कोण से बना हुआ है और वहीं मरियादावादी दृष्ट्री कोण राम चंद्रे शुकल का वियालोचना में मिलता है शुकल के अनुसार तुल्सीदास या सूरदास की पध्य शेली यानि विनयापत्र गार्ण में पद है गंग आदी भाठ बढ़ना टापन अंचा-त जो इन्हों नहीं रामचंद्र शुकल की पंक्ति है और इन्हों ने इसलिए कहा है कि ज्यान भक्ति योग का जौ समनुधे यहां ग्यान भी हो भक्ति भी है और योग भी है राम चंद्र शुक्ल कहते हैं योग दो के वल उतना ही है जितना ध्यान के लिए आवशक योग नहीं है योग पर ज़्यादा बल नहीं दिया तो सभी तत्वों का समावेश होने के कारण इनकी भक्ति की सबसे बड़ी विशे धयान की और योग की और इतना जदा उनका दवाव बनाया और बहुत अधिक आग्रक हेग से योग को सामने वो लाए इस सिर जो भक्ति की सहज्ञ भावना है जो जन के लिए िसामन मौन सुल्भ हो सकता है उसं भक्ति से लोगों का ध्यान हंटा इसी बात को लेकर गोर्क यह सेंक्ड़ों पंक्तियां है मैंने शामिल नहीं करके ये बीत पंक्तियां कर संभबवों कहीं पढ़ें क्योंकि नेट आधी की परिक्षाव में बार-बार ये पंक्तियां पूछी जाती है तो तुर्शी दास के बारे में इतना ही जितना मुझे मोके पर ध्यान आया और जितना मुझे याद रहा उतनी बाते मैंने बताने के कोशिस की हैं अन्य कोई सवाल होके प्रस्ण हो तो आप उसको टिपणी में फूट सकते हैं शुक्रिया